हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स मेरे चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो फ्रेंड्स आप? फ्रेंड देखिए मैं आज आपके लिए कितना सुंदर सा डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये देखिए फ्रेंड कितना सुंदर डिज़ाइन है। इस डिज़ाइन को फ्रेंड्स आप जेंट्स Sweater में डालें, लेडीज Sweater में डालें, बच्चों के ड्रेस में डालें, जैकेट, मफलर, ब्लैंकेट, किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसे अप्लाई कर सकते हो। काफ़ी सुंदर बन के ये डिज़ाइन आता है। उल्टी तरफ से ये डिज़ाइन इस तरह दिखता है। ये देखिए ये डिज़ाइन फ्रेंड्स पांच फंदे यहाँ डिज़ाइन किए और पांच फंदे यहाँ उल्टे हैं, दस फंदों का ये डिज़ाइन है। ये देखिए, और ये डिज़ाइन जो है फ्रेंड्स राइट साइड से शुरू होगा। मैंने इसे येलो कलर में बनाया हुआ है, आप किसी भी कलर में इसे अप्लाई कर सकते हो। काफ़ी सुंदर बन के ये डिज़ाइन आता है। फ्रेंड देरी ना करते बताती हूँ कि डिज़ाइन किस तरह बनाया। ये मैंने ट्वेंटी फाइव फंदे डाले हुए हैं। ये देखिए अब मैं डिज़ाइन शुरू करें। राइट साइड है, पहला फंदा उतारा, दो, ये पूरी रो हमने सीधी करके बनानी है। फर्स्ट रो, ये फर्स्ट रो हमने पूरी सीधी बना ली, ठीक है। सेकंड रो उल्टी तरफ रॉन्ग साइड, पहला फंदा उतारा, ये एक फंदा हो गया, ये दो, ये तीन और ये चार और ये पांच, एक दो तीन चार पांच, धागा अंदर किया, एक दो तीन चार और पांच, फिर धागा बाहर। पांच फंदे हमने सीधे बनाए, पांच उल्टे बनाए। फिर एक दो तीन चार पांच, पांच फंदे हमने फिर सीधे बनाए, फिर धागा अंदर किया, एक दो तीन चार पांच, ये पांच फंदे हमने फिर उल्टे बनाए, फिर धागा बाहर किया, एक दो तीन चार और ये पांच। ये हमारी सेकंड रो बनी। थर्ड रो सीधी तरफ से पहला फंदा उतार के ये पूरी सिलाई जो हमने सीधी करके ही बनानी है। ये पूरे फंदे हमने सीधे बनाने हैं। ये देखिए, ये हमारी थर्ड रो बन गई। फोर्थ रो, फोर्थ रो में पहला फंदा सीधा, दूसरा, तीसरा, चौथा और ये पांचवा, पांच फंदे सीधे, धागा अंदर किया। एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे उल्टे, धागा बाहर किया। एक, दो, तीन, चार और ये पांच, पांच सीधे। और देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे उल्टे, धागा बाहर किया। एक, दो, तीन, चार और पांच। ये देखिए हमारी ये फोर्थ रो बन गई उल्टी तरफ से। अब fifth row right side, fifth row हमारी पूरी सीधी बनेगी। ये पूरी सिलाई जो हमारी सीधी बनेगी। ये हमारी फिफ्थ रो बन गई। सिक्स रो रॉन्ग साइड, उल्टी तरफ से पहला फंदा, ये दूसरा फंदा, ये तीसरा फंदा, ये चौथा फंदा और ये पांचवा फंदा सीधे। अब पांच फंदे हमने उल्टे बनाने हैं।
तीन, चार और ये पाँच। फिर धागा बाहर किया। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर धागा अंदर किया। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर धागा बाहर किया। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ये हमारी सिक्स रो बन गई। ये देखिए फ्रेंड्स, सिक्स रो बन के हमारा डिज़ाइन जो इस तरह दिखेगा, ठीक है। अब सेवन्थ रो, पहला फंदा, दूसरा फंदा सीधा, तीसरा सीधा, चौथा सीधा और पांचवा सीधा, ठीक है। अब हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे सीधे हैं। ये बीच का फंदा जो है तीसरा फंदा, इसमें से हमने क्या करना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, यहाँ सिलाई डालनी है, ठीक है। पाँच में सिलाई डाल के हमने इस तरह फंदा निकालना है, ठीक है। ये हमने फंदा निकाल लिया। अब हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पाँचों फंदे हमने सीधे बना लेने हैं। फिर हमने दोबारा यहाँ सिलाई डालनी है और फिर ये देखिए फ्रेंड्स, हमने दोबारा सिलाई डाल के इस तरह एक फंदा यहाँ निकाल लिया, ठीक है। इसे थोड़ा ढीला छोड़ना है। फिर आगे पाँच फंदे हमारे सीधे आएँगे, तीन, चार और पाँच। अब फिर देखिए एक, दो, तीन, ये तीसरे में से क्या करना है हमने, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांचवें होल में से हमने सिलाई डालनी है और इस तरह हमने ये फंदा निकालना है, थोड़ा ढीला छोड़ना है फंदा। फिर हमने आगे के ये पाँच फंदे बनाने हैं, जो सीधे फंदे हमारे पाँच, ये चार और ये पाँच। फिर हमने दोबारा इसी होल में सिलाई डालनी है। फिर दोबारा यहाँ एक फंदा हमने फिर निकालना, ये देखिए, ये देखिए इस तरह, इस तरह फ्रेंड्स। अब हमने आगे के फंदे को, ये भी हमने पाँच फंदे जो हैं सीधे करके बनाने हैं, दो, तीन, चार और पाँच। ये हमारी सेवन्थ रो बन गई। एट्थ रो रॉन्ग साइड, पहला फंदा उतारा, दूसरा सीधा, तीसरा सीधा, चौथा सीधा और पांचवा सीधा। फिर धागा अंदर किया। फिर हमने ये जो हमने फंदा निकाला इसको हमने स्लिप करना इस तरह, फिर आगे एक, दो, तीन, चार, पाँच फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। फिर अगला फंदा जो है ये, इसको स्लिप करना है, फिर धागा बाहर करना है। फिर हमने पाँच फंदे सीधे बनाने हैं, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर धागा अंदर करना है। ये फंदा हमने, ये देखो, ये निकाला हुआ फंदा, इसको हमने स्लिप करना है। फिर हमने पाँच फंदे उल्टे बनाने हैं, एक, दो, तीन, चार और पाँच। अब ये फंदा भी हमने स्लिप करना है, ये भी हमारा धागा निकाला हुआ फंदा, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ये हमारी एट्थ रो बन के तैयार हो गई, आठवीं सिलाई। नौवीं, नाइन्थ रो, नौवीं सिलाई। ये देखिए फ्रेंड्स, नौवीं सिलाई में आपने पहला फंदा सीधा, दूसरा फंदा सीधा, तीसरा फंदा सीधा, चौथा, पांचवा, पाँच फंदे हमने सीधे बना लिए। अब हमने क्या करना है, इस फंदे को इस फंदे के साथ एक, दो फंदों का एक कर देना हमने, एक ये फंदा ले लेना, एक यहाँ से लेना। अब हमारे एक, दो, तीन, पाँच फंदों में से तीन फंदे रहे। अब इन दो फंदों को भी हम एक कर देंगे। ये देखिए इस तरह, एक, दो, तीन, चार, ये पाँच, ये बीच वाले पाँच फंदे। फिर देखिए फ्रेंड्स, इस फंदे को हम इस तरह सीधा कर लेंगे, फिर हम इन दो फंदों का एक कर देंगे, फिर एक, दो और तीन बीच में फंदे। अब इन दो फंदों को भी हम एक कर देंगे। ये पाँच के पाँच फंदे हो गए, ठीक है। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ये हमारी नौवीं सिलाई बन गई। दसवीं सिलाई, टेंथ रो, एक फंदा उतारा, दूसरा उतारा, तीसरा उतारा, चौथा और ये पांचवा, ठीक है। अब हमने क्या करना है, पाँच फंदे जो है सिंपल उल्टे बनाने हैं, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर धागा बाहर करना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर अगले पाँच फंदे हमने उल्टे बनाने, दो, तीन, चार, पाँच। फिर धागा बाहर किया, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये हमारी दस सिलाइयाँ पूरी हो गई। ये हमारी टेंथ रो बन गई। अब हमारी इलेवेंथ रो, ये देखिए डिजाइन इस तरह दिख रहा है। इलेवेंथ रो, पहला फंदा उतार लिया, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। अब हमने क्या करना है, ये पांच फंदे जो हैं इनमें से एक और दो फंदे सीधे बना ले हैं, ठीक है। अब ये तीन फंदे रहे, अब हमने दोबारा यहाँ सिलाई डालनी है, फिर यहाँ से इस तरह फंदा निकालना है, फिर आगे एक, दो और तीन। ये देखिए एक फंदा हमने यहाँ निकाल लिया, ठीक है। अब धागा अंदर किया, धागा बाहर ही रखना है क्योंकि ये फंदे भी हमने सीधे बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए एक और दो फंदे हमने यहाँ से सीधे बनाए, फिर धागा सिलाई बीच में डाली नीचे होल में, फिर हमने यहाँ से फिर दोबारा एक फंदा ऐसे निकाल लिया, ठीक है। अब हमने इन तीन फंदों को आगे प्लेन सीधा बना लिया, ये देखिए। फिर आगे हमारे पांच फंदे, एक, दो, तीन, चार, पांच। ये हमारी इलेवेंथ रो बन गई, ठीक है। ट्वेल्व रो रॉन्ग साइड, पहला फंदा सीधा, दूसरा सीधा, तीसरा सीधा, चौथा सीधा, पांचवा सीधा, धागा अंदर किया, एक, दो फंदे उल्टे, तीन फंदे उल्टे। अब हमने इसको स्लिप कर लिया, फिर एक, दो फंदे उल्टे, फिर धागा बाहर किया। अब हमारे पांच फंदे सीधे आए, तीन, ये चार और ये पांच। फिर धागा अंदर किया, एक, दो फंदे, ये तीन फंदे उल्टे। अब हमने इस फंदे को स्लिप कर लिया, एक, दो, धागा बाहर किया, दो, तीन, चार, पांच। ये हमारी ट्वेल्व रो बन गई। थर्टीन रो राइट साइड, पहला फंदा, ये देखिए हमारा डिजाइन इस तरह दिख रहा है, दूसरा, तीसरा, चौथा और ये पांचवा। फिर एक फंदा सीधा, दो फंदे सीधे। अब हमने इस फंदे को बीच वाले फंदे के साथ इस तरह एक करना है, ठीक है। ये देखिए फिर आगे दो फंदे, ये हमारा सेंटर वाले फंदे के साथ बन गया, ठीक है। आगे एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे हमारे सीधे। फिर ये डिजाइन के पांच फंदे, दो फंदे हमने ले लिए। अब हम इस बीच तीसरे फंदे से हम इसको एक कर देंगे, ये देखिए।
ये हमने तीसरे फंदे के साथ इसको एक कर दिए। फिर चौथा और पांचवा, फिर एक, दो, तीन, चार और पाँच। ये हमारी थर्टीन रो बन के तैयार हो गए। फोर्टीन रो रॉन्ग साइड। अब हमने क्या करना है फ्रेंड्स, पहला फंदा उतारा, दूसरा उतारा, तीसरा उतारा, चौथा उतारा और ये पांचवा फंदा उतारा। फिर धागा अंदर किया हमने, एक और दो फंदे ये डिजाइन के, ये पांच फंदे हैं तो हमने दो फंदे बना लिए। अब ये तीसरा फंदा जो इसको हमने क्या करना है फ्रेंड्स, इस तरह एक बार बनाना है, फिर धागा लपेटना, दो फंदे हो गए, बना लिए तीन फंदे हो गए, फिर धागा लपेटा चार फंदे हो गए, इसको बना लिया पांच फंदे हो गए, फिर धागा लपेटा छह फंदे हो गए, अब इसको बना लिया सात फंदे, फिर धागा लपेटा आठ फंदे हो गए, अब इसको भी बना लिया हमने नौ फंदे, फिर हमने छोड़ दिए इसको, ठीक है। अब हमने इसमें इस तरह सिलाई डालनी है इसको। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमने इसमें इन नौ फंदों में इस तरह सिलाई डालनी है। फिर हमने इनको ऐसे एक करके घटा देना हमने, ठीक है। सारे फंदे हमने फिर आगे के ये दो फंदे, फिर धागा बाहर किया, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह ये पफ बनेगा। फिर धागा अंदर किया, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे हैं डिजाइन के, तो हमने पहले दो फंदे हमने आराम से बना लेने, फिर तीसरा फंदा आएगा उसको हमने एक बार बना लिया, धागा लपेटा दो हो गए, फिर तीन फंदे हो गए, धागा लपेटा चार हो गए, अब इसको हमने बना लिया पांच हो गए, फिर धागा लपेटा छह हो गए, फिर इसको बनाया हमने सात हो गए, फिर धागा लपेटा आठ हो गए, फिर इसको बनाया हमने नौ हो गए। फिर हमने क्या करना है फ्रेंड्स, इनमें इस तरह सिलाई डालनी है और इन नौ फंदों को हमने एक कर देना है, ठीक है। अब हमने धागा खींच के टाइट हाथ से इनको अगले ये दो फंदे हमने टाइट हाथ से इनको इस तरह बनाना है, ठीक है। फिर धागा बाहर करना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये हमारी फोर्टीन रो बन गई। ये देखिए, ये हमारा जो है अब डिजाइन बन के तैयार हो गया इस तरह।
ये हमारा पूरा डिजाइन बन गया। अब फिफ्टीन रो मैंने एक फंदा सीधा, दूसरा, तीसरा, चौथा, इसी तरह हमने ये पूरी सिलाई जो है सीधी बनानी है। जैसे हमने फर्स्ट रो बनाई उसी तरह इसे हमने पूरी सीधी करके बनाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पूरी सिलाई जो हमने ये पूरी सीधी करके बनानी है। अब सिक्सटीन रो, सिक्सटीन रो में फिर डिजाइन शुरू होगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और पांच फंदे, ये पांच फंदे उल्टे, धागा बाहर किया, एक, दो, तीन, चार और पांच, फिर धागा अंदर किया, एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर धागा बाहर किया, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ये हमारी सिक्सटीन रो बन के तैयार हो। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा डिजाइन जो है इस तरह बनेगा और हमारा डिजाइन जो बन के तैयार हो चुका है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये डिजाइन अच्छा लगा और सिखाने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने सवाल और सुझाव कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो अच्छा लगने पर फ्रेंड्स लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी जरूर करें। धन्यवाद। Bye bye.